नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों केसे हैं आप सभी उमीद करते हैं कि भगवान इंदर दे और मालक्षमी जी के आशिरवात से आप बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आपके लिए आपके ही जीवन काल मे एक एसे खुसखबरी लेकर आया हूँ एसी खुसियों का पेगाम लेकर आया हूँ जिनने सुन लेंगे तो दोस्तों आपके भी होस उड़ जाएंगे साथे साथ जो आपके पीट पीछे आपकी बुराया करते हैं जो आपसे जलते हैं जो आपसे इस्या करते हैं दोस्तों उनके भी जीवन काल में हड़कंब मच जाएगा जहां दोस्तों तो दोस्तों आपको बता दें कि वह कौन से जानकारी है वो कौन से खुस खबरिया है जो कि आपको यह समें मिलने वाले हैं इन्हें आप ध्यान से सुनिएगा और एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये जानकारी उल्लोंको बिल्कुल भी कानो कान खबर मत होने देजिएगा जो आपसे जलते हैं जो आपसे इस्या करते हैं क्योंकि दोस्तों आप सबी को हमने पिछले कई बीडियों में बताई हैं कि बुरे दौर की सुरुआती आपको यहीं से सुरु होती है तो दोस्तों बातों को बहुती जादा गौर से सुनियेगा जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि देवों के राजा भगवान सरी इंदर देव अब आपके कुंडिली में करने वाले हैं बहुती बड़ा उलट फेर जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि कल साम 4 बच कर 20 मिनट के बाद से आप सभी के कुंडल में गुरु गरह और सुक्र गरह लाप की इस्तिती में आने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों आपको आचानक से लाप की एसी इस्तिती देखने को मिलेंगे जिनने दोस्तों सुनकर आपके भी होस उड़ जाएंगे जिहां दोस्तों लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यहां पर ज्यादा उच्छलने का ज्यादा समय नहीं है बस साथानिय पुर G1 काल को पूरी तरह खुसियों से भर देगा। जहां दोस्तों आपको बतादें कि कल साम चार बच कर 20 मिनट के बाद से गरहों की ऐसी इस्टि बनने वाली है कि मानो सुन कर आपके पुरे परिवार खुसी से जुमने लगेंगे, खुसी से नाचने लगेंगे। जिहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप से यह समय से आपके जीवन काल में आपको जो जो लाब मिलने वाले हैं जो जो खुस खबरियां मिलने वाले हैं दोस्तों वाकिये में आपके जीवन काल को पूरी तरह बदल देंगे जिहां दोस्तों और वो ब पिछले समय इतने मेहनत की हैं उनके सभी पालों के लिए जिहां दोस्तों दोस्तों हमारा बस आप सभी से यही निवेदन रहेगा कि दोस्तों आज की इस वीडियो को अब बिल्कूल ही मिश न करें और अपने जीवनकाल की महतपुन समयों में से थोड़ा सा समय निकाल कर इस वीडियो को आंत तक देख लिजिएगा क्योंकि दोस्तों बहुती सारे जातक होते हैं कि जल्दबाजे में वीडियो को आधे अधूरे देख कर छोड़ देते हैं और चले जाते हैं और बाद में उन्हें सफलता नहीं मिल पाती है जिनकी वहां कामना करते हैं तो दोस्तों चाहें वो कार आप कर नहीं पाते है जिनका फल भी आपको नहीं मिल पाता है तो दोस्तों हमारा बस आपसफी खुसियों का धेंडोरा बजने वाला है जहां दोस्तों आपको बता दें कि जो लोग आपके पीट पीछे बुराया करते थे जो आपसे इस्या करते थे जो लोग आपसे जलते थे दोस्तों वो लोग अब देखते ही रह जाएंगे जहां दोस्तों गुरु ग्रह और सुक्र ग पार में आपकी नोकरी में ऐसी सफलता है अब आपको मिलने वाली है आपके रुकोईए कारों में ऐसी तेजी आने वाली है दोस्तों यकीन मानिए घोड़े सी भी तेज अब आपकी किसमत दोड़ने वाली है जहां दोस्तों आपकी तरीकी देख सभी लोग देखते रह जाए प्रवाश जाएंगे, सभी लोग सोच में पड़ जाएंगे की आखिर केसी इनके साथ एसी घटनाए हो सकती है, आप सभी को बता दें की जो लोग इस रासी के जातक हैं और पिछले कई समयों से बेरोजगार हैं, जिनकी रोजगार भी थी और रोजगार चले गए हैं, और द दोस्तों जो भी धन से जोड़ी दिकते हैं, धन से जोड़ी जो भी समस्याएं हैं, कल साम चार बचकर 20 मिनट के बाद से वे सभी समस्याएं आप देखेंगे की धेरे धेरे लुप्त होते जाएंगे, जिहां दोस्तों बरस्ते दोस्तों जो बाते हम आपको आगे वीडियो आप सभी को बता दे कि भगवान स्री इंद्र देव और मा लक्षमी आपकी कुंडली के लिए जुग्रहों की इसती बना रहे हैं, दोस्तों में विवाके ही आपके जीवन काल को पूरी तरह बदल देंगे, जहां दोस्तों, तो दोस्तों ऐसे में अब आपको कौन-कौन से ब लिए जाएगा, उसे पाले दोस्तों जो भगवान स्रीहर्व विश्नु जी के, इंद्र देव के और मा लक्षमी जी की जो भी प्रिये सच्चे भक्ते हैं, दोस्तों बेडियों को एक पैरा सा लाइक अवस्य कर दें, और इनके लिए कमेंड बोक्स में सच्चे मन से जाए मा लक्षमी जय सिरहर्व विश्नु जरू लिखेगा, दोस्तों भगवान सिरहर्व विश्नु जी और मा लक्षमी जी की आसिम किरपा दिरिष्टी आप सभी के जीवन काल पर होगी, सभी समय से आने से पहले खत्म हो जाएगी, जी हाँ दोस्तों, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं, तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथी बेल आइकन को प्रेज करके ओल पर स्लैट कर लें, तो आई दोस्तों बात करते हैं, सुरुवात करते हैं कि मा लक्षमी और भगवान सिरहर्व विश्नु जी के आसिम किरपा से आप सभी के जीवन काल म गर के माहौल में पारवारी चीवन में, स्वास्त बिजनस बेपर में क्या-क्या खुश खबरियां देने वाले हैं, क्या-क्या काम्याबी आपको यह शमय मिलने वाले हैं, बात करते हैं पूरी विस्तार से। आपको कहीं से एक एसी खुश खबरी आएंगे, एसे सुप समचार आएंगे, जिससे दोस्तों आपके जीवन ही बदल जाएगा। दोस्तों आपको वह अच्छे कर्मों के फॉल मिलने वाले हैं, जो दोस्तों आप पिछले दिनों में आप अच्छे भले काम किये थे, लोगो से या कोई कार से संपन होने वाले हैं, जो आपको पिछले समय में वह कार पूरा नहीं हो पा रहे थे, या भी कोई परकार के काम पूरा नहीं हो पा रहे थे, या फिर कोई भी परकार की समर्शियां चल रहे थी, तो दोस्तों वह पूरा होने वाला है, आपको कहीं अच्छ आपको सफलता मिलेगी व्यक्ति का थित्य समाजिकर में भी वैस्ता रहेगी. अज दिन की सुरुवात में काम की अधिकता की दुज़े से बहुत अधिकर वैस्तार्य गी। इस मेहनत का मन चाहा नतीजा मिलेगा, किसी समारों में सामिल होने का भी निमंतरन मिलेगा, आपसी मेल जोल से शब को खुशी भी मिलेगा। तो आपको निसीती सफलता मिलेगी, आप सारीक और मानसी ग्रूप से अपने आपको ससक्त मैक्सूस करेंगे। अपने इन कम्यों पर काभू पाएं, विवाव को अपने केरियर पर ध्यान देने की जोरत है। परिवार में सुखाद महौल रहेगा, किसी पूरान मित्र के मिलने से सुखना में यादाता आजा होगी। इसमें वर्तमान बतारण से अपना बचाव रखना जरूरी है, अपना इन्फिर सिस्टम मजबूत रखने के लिए भरपूर प्रियास करें। तरके सदस्यों के साथ मोज मस्ती तथा मरणजन में भी समय वितीत होगा, प्रेम समंद में भी प्रगलता आएगी। प्रेम समंद में भी नजदेखियां बढ़ेगी। आपका काम करने का और सफलता हासिल करने का जुनून आपको काम्यावी देगा। वेवसाइक काम में चली कुछी रुकावटें दूर होगी। इंसुरेंस और कमिशन समंदी बिजनेस में भी से सफलता मिलेगी। नोकरी प्रेशा लोगों को खाज जिम्यदारियां भी मिल शकती है। तो आपके लब लख के बारें बात करें तो पत्ती पत्तने के भी समद्ध मधूर रहेंगे। वेज़ के प्रेम समंद में अपना समय नाश्क ना करें। तो आपस में बेट कर सूल जाने से परिसितियां शमल भी जाएगी दोस्तों आपके स्वास्त में इसमें दातों का दर्द परिशान कर सकता है ज्यादा एसलेटी बढ़ाने वाले खात पदार्तों का शेवन ना करें असुन्तिलित दिन्चारिया वाखान पान की वज़े से पेट खराप हो सकता है वर्तमान समय में अपने स्वास्त को ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है गल में इंफेक्शन तथा कब समंधि समस्या रहेगी अर्वेद को अपने दिन्चारय में जरूर शामिल करें आसी जुखाम बुखार की समस्या परिशान कर सकती है वर्तमान मोसम के बदलाव से अपना वचाब आवश्यर रखें जिस दो बात करताब के उपाय के वारे में दोस्तों मा लक्षमी को ये फूल अति प्री है और मा लक्षमी स्वयम कमल के फूल पर बिराज मान रहती है सुकरवार के दिन माता लक्षमी की पूजा करतेश में अपने हाथों में कमल या गुलाब का फूल रखें और उनको माता लक्षमी के चर्णों में अर्पित कर दें मानता है कि ऐसा करने से घर में सुक सम्रिदी आती है और तरकी के योग बनती है दोस्तों सुकरवार के दिन घर के बने हुई पहली रोटी गाय को खिला दें इसे आपकी धन आवग बढ़ेंगे मैं दोस्तों आप बात करता आपका भागे साली रंग और भागे साली आंक क्या है दोस्तों आपका भागे साली रंग पीला है और भागे साली आंक छे है दोस्तों मालक्षमी जी की आसिरवात आप सभी को प्राप्त हो सची दिलशे कमेंड बॉक्स में जय मालक्ष मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवाद